नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel exam cracker में। आज की वीडियो में हम REASONING के क्वेश्चन को सोल्व करना सीखेंगे। अगर हमें 36 को 30 रिलेट करके दिया है तो उसी फॉर्मूले से 256 की वैल्यू क्या होगी। देखिए दोनों नंबर्स को, जो 36 है और 256 है, ये दोनों परफेक्ट स्क्वायर हैं, मतलब इन दोनों का हम स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर इसका स्क्वायर रूट आएगा 6 और इसका आएगा 16। अब हमें ये देखना है कि 6 से 30 कैसे बनेगा। उसी फॉर्मूले से हमें 16 से एक नंबर बनाना है, लेकिन वो नंबर इन चार में से एक होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, अगर 6 को उससे पीछे वाला नंबर, एक कम नंबर जो 5 है, उससे मल्टीप्लाई करें, मतलब 6 को 5 से मल्टीप्लाई करें, 5 नहीं, इससे पहले वाला नंबर, एक कम वाला नंबर, तो हमें मिलेगा 30। इसी तरह से यहाँ पर अगर हमने जैसे यहाँ पर 5 से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ भी 5 से मल्टीप्लाई करते तब 80 आना था, लेकिन 80 ऑप्शन में नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो लॉजिक है उसी को ढंग से देखना है। यहाँ पर है 16 माइनस 1, यहाँ पर 6 माइनस 1 है, यहाँ 16 माइनस 1। अल्टीमेटली मल्टीप्लाई किसको किससे होगा, 16 को उससे एकदम पहले वाले नंबर से, और 16 को 15 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 240। और देखिए 240 हमारे ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही जवाब होगा। इस क्वेश्चन में हमारे पास चार ऑप्शन दिए हैं। पहले नंबर को किसी फॉर्मूले से दूसरे नंबर के साथ रिलेट किया है चार ऑप्शन में, लेकिन एक ऑप्शन ऐसा है जो तीन फोर तीन ऑप्शन में से अलग है। जैसे यहाँ पर 16 से 441 बनेगा, 13 से 324 बनेगा, 24 से 841 बनेगा और 18 से 576 बनेगा। लेकिन एक ऑप्शन हमें फाइंड आउट करना है जो उस फॉर्मूले को फॉलो नहीं करता है। तो यहाँ पर अगर हम इसको गौर से देखें तो जो दूसरे नंबर, जो सेकंड पोजीशन पे नंबर लिखे हैं वो सभी परफेक्ट स्क्वायर है, मतलब इनका हम परफेक्ट स्क्वायर निकाल सकते हैं। तो इसका क्या आएगा, 21, 441 का परफेक्ट स्क्वायर 21, 324 का 18, 841 का, 841 का स्क्वायर रूट आएगा 29 और 576 का आएगा 24। अब हमें ये देखना है कि इससे ये नंबर कैसे मिलेगा।
जो पहले पोजीशन पे नंबर हैं, जैसे 16 है, 13 है, उससे जो हमने स्क्वायर रूट लिया वो कैसे आया है। अगर हम इसमें 5 ऐड कर दें, 16 में 5 ऐड करें तो हमें 21 मिला, देखिए ये नंबर। इसी तरह से 13 में 5 ऐड करें तो 18 मिला, ये नंबर। यहाँ पर देखते हैं 24 में 5 ऐड करें तो 29, ये वाला नंबर। यहाँ देखते हैं 18 में 5 ऐड करें 23 मिला, लेकिन यहाँ दिया है 24, मतलब इससे ये नंबर नहीं मिला। जैसे ये तीन ऑप्शन मिले हैं, इसका मतलब ऑप्शन 4 हमारा सही जवाब है, तो ऑप्शन डी। तो फ्रेंड्स ये था आज का REASONING का वीडियो। मुझे पूरी उम्मीद है आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा। इसी तरह की और REASONING वीडियो के लिए आप हमारे चैनल EXAM CRACKER को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you.